एक्स ने कहा है कि भारत सरकार के आदेश के बाद कुछ एक्स अकाउंट्स को ब्लॉक या सस्पेंड कर दिया जाएगा, लेकिन हम इसमें सहमत नहीं हैं। लोगों को बोलने की आजादी होनी चाहिए। नमस्कार, मैं अदिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ द नगरी मीडिया। इसकी जानकारी एक्स के ग्लोबल गवर्नमेंट अफेयर टीम ने एक पोस्ट के जरिए दी है। भारत सरकार ने हाल ही में एक्स से कुछ अकाउंट्स को ब्लॉक करने के आदेश दिए थे। एक्स ने सरकार के इस आदेश को स्वीकार कर लिया, लेकिन साथ में असहमति भी प्रकट की। एक्स ने कहा कि भारत सरकार के आदेश के बाद कुछ एक्स अकाउंट्स को ब्लॉक या सस्पेंड कर दिया जाएगा, लेकिन इसमें हम सहमत नहीं हैं। लोगों को बोलने की आजादी होनी चाहिए। भारत सरकार ने कार्यकारी आदेश जारी किए हैं, जिसमें कुछ एक्स अकाउंट्स को और खातों को और इसके साथ ही पोस्टों पर कार्रवाई भी करी जाएगी। इन अकाउंट्स पर जुर्माना, जेल की सजा भी जैसी कार्रवाई करने की बात भी कही है। आदेशों के अनुपालन में हम इन खातों और पोस्ट को केवल भारत में ही रोक देंगे। हालांकि हम इन एक्शन से सहमत नहीं हैं और मानते हैं कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन इन पदों पर एक्सटेंड करना काफी जरूरी होता है। हमने अपनी नीतियों के अनुसार प्रभावित उपयोगिताओं को इन एक्शन की सूचना भी प्रदान कर दी है। कानूनी प्रतिबंधों के कारण हम कार्यकारी आदेशों के प्रकाशित करने के असमर्थ हैं, लेकिन हमारा मानना है कि ट्रांसपेरेंसी के लिए उन्हें सार्वजनिक करना आवश्यक है। बता दें कि भारत सरकार विवादित अकाउंट या फिर जिन सोशल मीडिया अकाउंट से सोशल हार्मनी को बिगाड़ने का डर होता है, उन अकाउंट्स को ब्लॉक करने के आदेश देती है। इस संबंध में एक्स को भी सबसे ज्यादा आदेश मिलते हैं। पहले जब एक्स का नाम Twitter था, तब भी भारत सरकार ने इसी तरह के आदेश उन्हें दिए थे। इससे पहले भी एक्स ने सरकार के आदेशों के बाद अकाउंट्स को ब्लॉक करने के लिए असहमति जताई थी और ये अब इसलिए हो रहा है क्योंकि सरकार के हिसाब से सोशली लोगों पर काफी इफेक्ट पड़ता है, इसलिए भारत सरकार ने ये कदम उठाया। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी और जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।